नमस्कार, कैसे हैं आप? डीएमके के शिक्षा मंत्री हैं के पुन्नीमुडी। पुन्नीमुडी ने सोनिया के पूरी साजिश की पोल खोल दी। ऐसे ऐसा कुछ भी नहीं है कि ये पता नहीं था कि जब से सोनिया गांधी congress पर सोनिया काबिज हुई हैं, तब से congress का चरित्र सनातन विरोधी का हो गया, रामद्रोह का हो गया। वैसे राम मंदिर का ताला खुलवाया था सोनिया के पति राजीव गांधी ने ही, लेकिन सोनिया के हाथ सत्ता आते आते मनमोहन सिंह का रिमोट सोनिया ने थामते थामते congress को कहां से कहां ला दिया कि डीएमके के शिक्षा मंत्री यह कहने लगे कि ये एनडी गठबंधन, जिसे प्रधानमंत्री मोदी घमंडिया गठबंधन कहते हैं, ये बना ही है सनातन को समाप्त करने के लिए।
இந்த இந்தியா என்பது ஒரு சனாதன கொள்கைக்கு எதிர்ப்பாக உருவாக்கப்பட்டிருக்கிற கூட்டணி தான் இந்தியா. எங்களுக்குள் கருத்து வேறுபாடுகள் இருக்கலாம், ஆனால் இந்த சனாதனத்தை எதிர்க்க வேண்டும் என்பதிலே யாருக்கும் எந்த வேறுபட்ட கருத்தும் இல்லை. இதில்
अब सनातन को समाप्त करने के लिए बने इस घमंडिया गठबंधन का एजेंडा क्या राम मंदिर निर्माण को रोकना या उसके लोकार्पण से पहले कुछ बड़ा कांड करने की तैयारी है? आखिर इस कदर सोनिया गैंग सनातन के खिलाफ नफरत पर क्यों आतुर हुई? और यह सब कुछ यकायक नहीं हुआ। लेकिन के पुन्नीमुडी जो डीएमके के शिक्षा मंत्री हैं, उनका यह बयान तब आया जब चीफ मिनिस्टर स्टालिन के पुत्र उदयनिधि स्टालिन ने सनातन की तुलना डेंगू मलेरिया से कर दिया और कहा इसके उन्मूलन की जरूरत है। उनका वो वीडियो खूब वायरल हुआ। बहुत जद्दोजहद के बाद महाराष्ट्र में मुंबई में स्टालिन पुत्र पर एफआईआर दर्ज कर लिया गया है। लेकिन मामला सिर्फ वहां तक नहीं रुका कि स्टालिन के बेटे ने यह बात कह दी तो congress उस पर प्रतिक्रिया देकर के कहे कि हम सब सनातनी हैं और सनातन के खिलाफ ऐसा नहीं बोला जा सकता। congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के बेटे प्रियांक खड़गे चार कदम आगे बढ़ गए। प्रियांक खड़गे ने स्टालिन के बेटे की बात को पर मुहर लगा दी और उन्होंने कहा कि डेंगू मलेरिया जैसी सचमुच ये बीमारी है। प्रियांक खड़गे की बात को डीएमके के ही नेता तिहार रिटर्न ए राजा ने और दो कदम जाकर कह दिया कि उदयनिधि ने कम बोला है, उदयनिधि ने उदारवादी रवैया अपनाया है। दरअसल सन, सनातन कोढ़ की तरह है, कोढ़ जो बीमारी होती है उसकी तरह है। अब सोचिए दुनिया में क्या किसी दूसरे मजहब के लिए इस देश में ही यदि इस्लाम के लिए या ईसाइयत के लिए ऐसी बात कही जाती तो ये क्या करती। लेकिन ये सब चीजें क्या सिर्फ इसलिए की जा रही है, ये सब चीजें सिर्फ क्या इसलिए हो रही है ताकि प्रवोक किया जाए इस देश में धर्म एक तरह से सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ करके दंगे कराए जाएं। क्या ये सब चीजें यही चाह रहे थे? इस पूरे षड्यंत्र को योगी आदित्यनाथ भांप गए, क्योंकि ये सब कुछ Uttar Pradesh में होना है। अयोध्या में दिव्य भव्य राम मंदिर बनना है और इस राम मंदिर के साथ ही अयोध्या धरती पर सबसे खूबसूरत शहर का स्वरूप ले रही है। दुनिया में सबसे बेहतरीन एयरपोर्ट श्री राम एयरपोर्ट अयोध्या में बन रहा है। वो शानदार रेलवे स्टेशन अयोध्या में तैयार हो रहा है। आधुनिक तरीके से देश का सबसे बेहतरीन रेलवे स्टेशन, सबसे अत्याधुनिक बस स्टेशन। ये कायाकल्प जब अयोध्या का होगा तो कल्पना कीजिए, जब कहा जा रहा है काशी में प्रतिदिन करोड़ों की संख्या में अब आगंतुक आने लगे हैं और यह माना जा रहा है कि 12 करोड़ से ज्यादा लोग एक पर्व के अब के दौरान शिव पे इस सावन महीने में, सिर्फ सावन में लोग 12 करोड़ लोग काशी पहुंचे थे। ऐसा पहले कभी नहीं होता। अयोध्या की तो स्थिति ऐसी थी कि सामान्यतः लोग खौफ में नहीं जाते थे कि हमारे भगवान ही टाट में हैं, टेंट में हैं, वहां दिव्य भव्य राम मंदिर बन रहा। दरअसल फरवरी महीने में माना जा रहा है कि उसका लोकार्पण हो जाएगा और स्वयं प्रधानमंत्री narendra modi अयोध्या का लोकार्पण करेंगे। आने वाले दौर में अयोध्या का राम मंदिर विदेशी मेहमानों को गिफ्ट किया जाएगा। अब तक इस बात की चर्चा इसलिए नहीं हो रही है क्योंकि राम मंदिर अभी तैयार नहीं हुआ है। तो जब राम मंदिर बन करके तैयार हो जाएगा अयोध्या में दिव्य भव्य राम मंदिर, उसके बाद congress को जगह नहीं मिलेगी कहीं छुपने के लिए और वो पूरा पाप खुल करके सामने आएगा। वो पूरा पाप क्या?
वो पूरा पाप ये नहीं कि जो डीएमके के नेता डी पुन्नीमुडी ने कहा, जो राज्य का शिक्षा मंत्री है। दरअसल पुन्नीमुडी की परेशानी ये है कि उसके यहाँ ईडी की छापेमारी हुई है, करोड़ों की संपत्ति मिली है। अब उस पुन्नीमुडी का सच सामने आया तो खैरात वो सनातन का रोना रोना शुरू कर दिया और पूरी तरह से खोल कर रख दिया कि दरअसल ये घमंडिया गठबंधन बना ही है सनातन को समाप्त करने के। फ्रंट पर आकर के congress को कहना चाहिए कि हम डीएमके के इस बात से सहमत नहीं हैं, क्योंकि पुन्नीमुडी डीएमके सरकार जो तमिलनाडु में जो congress के सहयोग से बन रही है उसका शिक्षा मंत्री है। तो बात सिर्फ वहां तक नहीं थी, बात सिर्फ यह नहीं थी कि पुन्नीमुडी के बॉस का बेटा स्टालिन पुत्र, चीफ मिनिस्टर स्टालिन का बेटा ने क्या कुछ कह दिया, मलेरिया और डेंगू कह दिया। उससे आगे जाकर के ए राजा मेंबर Parliament उसी डीएमके का तिहार रिटर्न टू जी मामले में congress के साथ मिलकर के चोरी करने वाला के आरोप में जेल गया ए राजा। लेकिन फिर रिपीट कीजिए तो प्रियांक खड़गे की बात आती है, जो मल्लिकार्जुन खड़गे का बेटा है, उसने भी स्टालिन के बेटे की बात दोहराई। तो याद कीजिए मल्लिकार्जुन खड़गे का बयान, खड़गे ने कहा था, याद होगा
और ऐसे मोदी जी को अगर और शक्ति मिलेगी देश में तो समझो फिर इस देश में सनातन धर्म और आरएसएस की हुकूमत आएगी।
जी, खड़गे ने कहा था कि यदि मोदी दोबारा आ गया तो सनातन राज आ जाएगा, इसीलिए मोदी को रोकना है। तो आखिर congress को भारत में सनातन राज से खौफ क्यों दिख रहा है? जिस congress ने कभी कहा कि आधुनिक संसाधनों पर अल्पसंख्यकों का हाथ है और इस देश में अल्पसंख्यक का मतलब सिर्फ मुसलमान होता है, तो फिर मनमोहन सिंह जब प्रधानमंत्री के दौर में सोनिया ने उनसे यह कहवा दिया था कि आधुनिक संसाधनों पर सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों का हक है, अल्पसंख्यकों का हक है, तो उन्हें सनातन राज आने से खौफ क्यों हो रहा है? तो क्या भारत को इस्लामिक राष्ट्र बनाने का षड्यंत्र है? जिस देश का विभाजन हिंदू और मुसलमान के आधार पर हुआ, भारत के सांस्कृतिक विरासत मुसलमानों के कब्जे में पाकिस्तान चला गया, उस देश को फिर क्या इस्लामिक राष्ट्र बनाना चाहती है congress? congress इस खौफ में है कि राम मंदिर बन जाएगा तो क्या हो जाएगा, इसीलिए वो सनातन साजिश पर है और इस चीज को पूरी तरह से भांप गए हैं योगी आदित्यनाथ। योगी आदित्यनाथ ने खुल करके कह दिया कि जो बाबर नहीं कर सका, जो तैमूर लंग नहीं कर सका, जो आतंकी गुंडे जो भारत पर आकर के हमला करने वाले थे वो नहीं कर पाए, तो फिर ये सोनिया के चेले क्या कर लेंगे। जरा सुनिए योगी ने क्या कहा।
जहाँ एक तरफ भारत प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में दुनिया की एक बड़ी महाताकत के रूप में उभर रहा है, वहीं बहुत सारे लोग हैं जो भारत और भारतीयता पर आज भी प्रश्न खड़ा करके भारत की विरासत को अपमानित करने का कुत्सित प्रयास कर रहे हैं। उन्हें राम की परंपरा अच्छी नहीं लगती, उन्हें कृष्ण की परंपरा अच्छी नहीं लगती, उन्हें महाराणा प्रताप, छत्रपति शिवाजी महाराज और गुरु गोविंद सिंह की परंपरा का सम्मान अच्छा नहीं लगता। वे लोग विदेशी हुकूमत को, विदेशी आक्रांताओं को आज भी अपना आका मानना चाहते हैं। ऐसे विकृत मानसिकता के लिए भारत में जगह नहीं होनी चाहिए। अगर हमें भारत को दुनिया के एक महाताकत के रूप में स्थापित करना है तो हमें भारत की परंपरा के प्रति, भारत की सनातन धर्म की परंपरा के प्रति, भारत के आध्यात्मिक सांस्कृतिक परंपरा को आगे बढ़ाने वाले महापुरुषों के प्रति, दैवीय विभूतियों के प्रति, राष्ट्र नायकों के प्रति, स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के प्रति सम्मान और गौरव की अनुभूति हर भारतवासी के मन में होनी चाहिए। और छत्रपति शिवाजी महाराज का यह भव्य स्मारक इस बात के लिए एक नई प्रेरणा का स्तंभ इंदौर से प्रारंभ हो रहा है और मुझे विश्वास है इंदौर से प्रारंभ हुआ है तो इसकी झंकार तमिलनाडु से लेकर के कन्याकुमारी से लेकर के कश्मीर तक जरूर सुनाई देगी, अवश्य सुनाई देगी।
योगी यहीं तक गए तो प्रधानमंत्री मोदी सोनिया के शातिर प्लान को भांप गए और मोदी कोई अवसर छोड़ते नहीं हैं। प्रधानमंत्री मोदी एक कार्यक्रम में जी ट्वेंटी की सफलता के बाद सनातन गौरव गा रहे थे और उन्होंने बताया किस तरह से जब पूरी दुनिया भारत की गौरव गाथा गा रही थी, भारत के इतिहास को, भारत के अतीत के गौरव को समझ रही थी, तो congress सनातन समाप्त करने के एजेंडे में जुट गई। दरअसल प्रधानमंत्री मोदी ये इशारा कर रहे थे कि कैसे सनातन समाप्त करने का congress का एजेंडा है, congress चाहती क्या है।
congress जितना सनातन विद्रोह में लगी हुई है, सोनिया जितना हिंदुत्व के खिलाफ षड्यंत्र में लगी हुई है, कमाल की बात है कि सोनिया खुद कुछ नहीं बोलती। लेकिन सोनिया के बेटे rahul gandhi कहते हैं कि लोग मंदिर लड़कियाँ छेड़ने के लिए जाते हैं।
लोग मंदिर में जाते हैं, मत्था टेकते हैं, देवी की पूजा करते हैं। आपको कोई बहन कहता है, कोई माँ कहता है, मगर सच्चाई यह है कि वही लोग जो माँ और बहन कहते हैं, वही लोग आपको बस में छेड़ते हैं।
हिंदुत्ववादी झूठ का प्रयोग करता है। हिंदुत्ववादी अपने डर के सामने अपना सिर झुकाता है। हिंदुत्ववादी अपने डर को नफरत में, हिंसा में बदलता है।
और ये देश तपस्वियों का है, ये देश पुजारियों का नहीं है, ये देश पुजारियों का नहीं है। रियलिटी इस देश की ये है।
वो अपने आप को दत्तात्रेय ब्राह्मण कह करके हिंदुत्व को गाली देते हैं। तो सवाल फिर उठने लगता है और वो पूरा ग्राफ तैयार होकर के सामने आ जाता है कि जिसका बाप पारसी, जिसकी माँ ईसाई, वो दत्तात्रेय ब्राह्मण कैसे हो गया, वो हिंदू कैसे हो गया, वो ब्राह्मण कैसे हो गया। तब ये लगता है कि ये जानबूझ करके हिंदुत्व का आवरण ओढ़ते हैं। हिंदू तो है नहीं, हिंदुत्व का आवरण ओढ़ते हैं, क्योंकि गैर हिंदू होने पर यदि ऐसा कुछ बोलेंगे तो इनकी, इनका विरोध कम होगा, इसीलिए हिंदुत्व का आवरण ओढ़े हुए पारसी पुत्र ईसाई मां का बेटा इस कदर सनातन द्रोह में लगा हुआ है और उत्तर से दक्षिण तक। लेकिन बात यहीं तक नहीं होती। सवाल यह है कि क्या राम मंदिर निर्माण किसी भी हाल में 2024 से पहले सामने ना आ पाए, ये साजिश है? क्या अयोध्या में उससे पहले कोई बड़ा दंगा कराने की साजिश है? क्या Uttar Pradesh में कोई बड़ा उत्पात करने का षड्यंत्र है? इसीलिए हाल के दिनों में कुछ चीजें सामने आई। क्या नूह उसी का प्रतीक था? क्या ऐसा ही कुछ Uttar Pradesh में होने की तैयारी की जा रही है? लेकिन वहाँ लठ लेकर योगी आदित्यनाथ खड़े हैं, ये सबको पता है। जिस तरह से माफियाओं को योगी ने अंदर किया है, मुख्तार अंसारी, अतीक अहमद से लेकर के आजम खानों का जो पूरा वजूद खत्म कर दिया, उनके आंख से एक एक पैसा निकाल लिया, ये सब उसी की तैयारी थी। दरअसल ये समझ नहीं पाते कि वो डाल डाल तो मोदी योगी पात पात।
राम मंदिर पर यह उत्पात करते, उससे पहले उत्पातियों को योगी साल दो साल पहले जेल में डाल चुके हुए। वो तमाम उत्पाती गुंडे सड़क छाप से लेकर के माफिया जेल के अंदर, और सिर्फ जेल के अंदर नहीं है, कोई सिब्बल उसे जमानत पर बाहर निकाल सकता था तो फिर उनके आर्थिक तंत्र को, उनके आर्थिक ढांचे को ही पूरी तरह से योगी ने तबाह कर दिया। योगी मोदी के वो सिपाही हैं जिन्होंने मोदी के राह के तमाम कंकर पत्थर कांटे निकाल कर फेंक दिए। कल्पना कीजिए यदि Uttar Pradesh में मुख्तार अंसारी, अतीक अहमद, आजम खान का वही दौर होता तो क्या योगी इतने आसानी से राम मंदिर निर्माण की प्रक्रिया को जारी रख पाते? क्या राम मंदिर लोकार्पण इतना आसान था? आज अतीक अहमद सत्तर हूरों के पास, बहत्तर हूरों के पास चला गया अपने भाई के साथ। मुख्तार अंसारी करा रहा है कि जेल में उसकी हत्या हो सकती है, उसका पूरा कुनबा जेल में है, उसकी बीबी भगौड़ा है, उसका बेटा जेल में है, जो ये कहता था कि अखिलेश यादव को हमने कह दिया है सरकार हमारी आएगी तो किसी का ट्रांसफर पोस्टिंग मत करना भैया। याद होगा उसका वो कुख्यात भाषणबाजी।
तो समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय अखिलेश यादव जी से कहकर आया हूँ कि छह महीने तक किसी की ट्रांसफर पोस्टिंग नहीं होगी भैया। जो यहाँ है वो यहाँ ही रहेगा, पहले हिसाब किताब होगा, उसके बाद उसके बाद उनके जाने के सर्टिफिकेट पर मोहर लगाया जाएगा।
जी, वो मुख्तार का बेटा जेल में है, पूरा कुनबा जेल में है, मुख्तार के लूट की संपत्ति पर गरीबों का घर बन रहा है। योगी आदित्यनाथ ने वो सब तस्वीरें दुनिया को दिखाई थी। आज यदि मुख्तार अंसारी बाहर होता, अतीक अहमद जिंदा होता, आजम खान का वो रौब होता, तो क्या आप कल्पना कर सकते थे कि राम मंदिर इतनी आसानी से बन जाता या उसका लोकार्पण हो जाता? इसीलिए कहता हूँ कि योगी ने मोदी के राह के कांटे हटाकर साफ कर दिए हैं। ये सोनिया गैंग को समझ में ही नहीं आता। तब समझिए कि फिर उसी एजेंडे पर क्यों चल रही है सोनिया। सोनिया के गृह मंत्री हुआ करते थे चिदम्बरम। चचा चिदम्बरम उस समय तिहाड़ी नहीं हुए थे। चिदम्बरम देश के गृह मंत्री थे और सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस लोढ़ा की कोर्ट में एक मामले की सुनवाई हो रही थी। मामला था दक्षिण भारत में जो राम सेतु है, मतलब दक्षिण भारत के सबसे दक्षिणी इच्छा श्रीलंका को जोड़ने वाला जो प्रभु राम ने बनाया था, उस पर सेतु समुद्रम प्रोजेक्ट सरकार चाह रही थी। एक वर्ग इसका विरोध कर रहा था कि प्रभु राम का सेतु समुद्र है और यह हमारे लिए मंदिर की तरह हम इसे नष्ट नहीं होने देंगे। तो चिदम्बरम देश के गृह मंत्री थे और उन्होंने कहा राम और रामायण काल्पनिक है, मतलब ये राम सेतु बेकार की बातें हैं, ऐतिहासिक इतने साक्ष्य हैं राम के, अयोध्या से लेकर के लंका तक एक एक सबूत चीख चीख कर कहते हैं, जनकपुर से लेकर अयोध्या तक के वो रास्ते के एक एक सबूत चीख कर कहते हैं कि राम हमारे कण कण में कैसे हैं। लेकिन सोनिया के चिदम्बरम ने कहा कि राम और रामायण काल्पनिक है, इसका कोई वजूद नहीं। लेकिन कुछ ही दिनों बाद वो हलफनामा वापस ले लिया congress ने। हलफनामा इस भय से कि रामद्रोह की सजा बड़ी हो सकती, लेकिन इसके बाद भी congress कोई सीख ले नहीं पाई और रामद्रोह में लगातार लगी रही। रामद्रोह में ऐसा लगी रही कि सुप्रीम कोर्ट में जब राम मंदिर मामले पर सुनवाई हो रही थी, अयोध्या में बाबरी मस्जिद विध्वंस मामले पर सुनवाई हो नहीं हो रही थी, तो सोनिया ने अपने सिब्बल को इस पे दांव पे लगा दिया। कपिल सिब्बल देश के कानून मंत्री, देश के मानव संसाधन मंत्री होने के बावजूद बाबरी मस्जिद के वकील थे, बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी के, सुन्नी वक्फ बोर्ड के वकील थे कपिल सिब्बल। और लगातार सिब्बल ये साजिश रच रहे थे कि किसी भी हाल में 2019 के चुनाव से पहले राम मंदिर पर सुनवाई नहीं हो। सिब्बल को यह लग रहा था कि 2019 में उनकी सरकार वापस आ जाएगी, फिर किसी भी हाल में वो राम मंदिर बनने नहीं देंगे, इसीलिए हर हाल में रोका जा रहा था और उसमें वो सफल भी हो गए। जब जस्टिस दीपक मिश्रा इस मामले की सुनवाई चाहते थे कि 8-9 साल से सुप्रीम कोर्ट में 9 साल से ज्यादा समय से पेंडिंग है, इसकी सुनवाई हो जाए, तो सिब्बल ने जिद अख्तियार कर दिया और जिद ठान दी कि 2019 से पहले ये नहीं होना चाहिए। जब सुप्रीम कोर्ट सुनने को तैयार था तो सिब्बल की साजिश इतनी बड़ी हुई कि उनके खिलाफ षड्यंत्र होने लगा। किसके खिलाफ? तब के सीजीआई जस्टिस दीपक मिश्रा के खिलाफ। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन करा दिया गया 4 जजों के साथ, और congress कोटे के वो शेखर गुप्ता इस पूरे मामले में असली खिलाड़ी बनकर सामने आया, जो कभी सुप्रीम कोर्ट की किसने रिपोर्टिंग नहीं की थी। शेखर गुप्ता वही है जिसने फर्जीवाड़ा किया था अन्ना आंदोलन के समय और इंडियन आर्मी के खिलाफ षड्यंत्र किया। इंडियन एक्सप्रेस में एक बड़ी सी खबर छपी कि भारतीय सेना संसद और राष्ट्रपति भवन की तरफ मार्च कर रही है। उस समय में जो भारत के जनरल थे, वो आज मोदी सरकार में मंत्री हैं। जनरल वीके सिंह ने रक्षा घोटाले के कई मामले के खुलासे किए थे। सरकार के मंत्री लूट करना चाहती थी और इसीलिए जनरल वीके सिंह का चरित्र हनन करने के लिए यह स्टोरी प्लांट की गई है, जानते हुए कि इंडियन आर्मी, भारतीय संविधान के मुताबिक इंडियन आर्मी संसद और राष्ट्रपति भवन पर कब्जा नहीं कर सकती। वही शेखर गुप्ता जिसने फर्जीवाड़ा किया, पूरी तरह से इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के आयोजन में था। चार जजों ने सुप्रीम कोर्ट में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। अपने ही बॉस के खिलाफ ये इतिहास में पहली बार हुआ। वो व्यक्ति जो नंबर तीन का जज था, जिसे भारत का चीफ जस्टिस बनना था, वो रंजन गोगोई भी सामने थे। congress को यह उम्मीद थी कि रंजन गोगोई के पिता चीफ मिनिस्टर रहे असम के और वो congress कोटे के रहे, इसीलिए वो राम मंदिर पर सुनवाई होने नहीं देंगे जब वो चीफ जस्टिस बनेंगे। 2019 में यदि congress की सरकार आ भी गई तो जस्टिस रंजन गोगोई यही कुछ करेंगे। लेकिन इस देश के जन जन में कन कन में राम है। राम हमारे आराध्य हैं, ये सोनिया congress बोल रही थी। वही रंजन गोगोई चीफ जस्टिस बने। 2000 का चुनाव हो गया, मोदी सरकार वापस आ गई और रंजन गोगोई चीफ जस्टिस हुए। पाँच जजों की जब बेंच बनाई गई, फिर सिब्बल का नखरा शुरू हुआ कि किसी भी तरीके से राम मंदिर पर सुनवाई ना हो सके। लेकिन सुनवाई हुई और पाँच जजों ने सर्वसहमति से जो फैसला दिया, उसके कारण आज दिव्य भव्य राम मंदिर अयोध्या में बन रहा। उसके लिए कमेटी बनाने का निर्देश भारत के प्रधानमंत्री को दिया गया था और वो कमेटी बनी सुप्रीम कोर्ट की अगुवाई में भी। और आज चंपत राय ने जब इस बात की जानकारी देश के सामने रखी कि कैसे उस जगह की खुदाई में जब निर्माण राम मंदिर का हो रहा है तो किस तरह से अवशेष मिले हैं प्राचीन राम मंदिर के। दरअसल congress का इससे पूरा चरित्र खुल रहा है कि कैसे रामद्रोह पर आते हुई congress. इसीलिए कल्पना कीजिए जब ये सब साक्ष्य और सबूत आ रहे हैं तो कैसे जब राम मंदिर बन जाएगा और स्वयं प्रधानमंत्री मोदी जब इसका उद्घाटन करेंगे तो फिर छाती पर मूंग कैसे दली जाए। तो क्या राम मंदिर के लोकार्पण के भय में यह षड्यंत्र हो रहा है? क्या एक घमंडिया गठबंधन राम मंदिर के लोकार्पण से पहले भारत में कोई बड़ा उत्पात करने का षड्यंत्र रच रही है? क्या ये सब कुछ खेल उसी के लिए हुआ है? लेकिन ये जितना छोटा सोचते हैं मोदी और शाह, उससे बड़ा।
राम मंदिर के खिलाफ एक एक षड्यंत्र जब फेल हुआ तो अब घमंडिया गठबंधन सनातन पर साजिश कर रही। कमाल की बात यह है कि इस देश में हिंदू बहुसंख्यक के बाद भी ये षड्यंत्र इसलिए ताकि कुछ लोग जो सेलेक्टेड लोग हैं, जो खैरात पर आज तक जीते रहे हैं, उन्हें लग रहा है कि उनका युग खत्म हो गया है, उनका दौर खत्म हो गया है। इसीलिए हर हाल में राम मंदिर का निर्माण रुकना चाहिए, उसका लोकार्पण रुकना चाहिए। जिस तरह 2019 से पहले सुप्रीम कोर्ट का राम मंदिर पर जजमेंट इनके लिए परेशानी का सबब था, वो शातिर खेल तो वो खेल पाए, लेकिन ये हर हाल में चाहते हैं कि 2024 से पहले किसी भी हालत में राम मंदिर का निर्माण का कार्य पूरा ना हो सके। इसीलिए षड्यंत्र इस स्तर तक, षड्यंत्र इस स्तर तक का कि वो तमाम लोग जो सनातनी ही हैं वो सब एक से एक बयान दे रहे हैं। जरा उन सब के एक एक बयान को सुन लीजिए जिन जिन ने सनातन के खिलाफ बयान दिए हैं, बारी बारी से दोबारा से।
हिंदू धर्म नाम की कोई कोई धर्म है ही नहीं। हिंदू धर्म केवल धोखा है।
என்று நீங்கள் இதை போட்டிருக்கிறீர்கள், இதை அழைத்திருக்கிறீர்கள், இந்த நிகழ்ச்சிக்கு போயிருக்கிறீர்கள், அதற்கு என்னுடைய வாழ்த்துக்கள். சிலவற்றை வந்து நாம் ஒழிக்கத்தான் வேண்டும், எதிர்க்க முடியாது. கொசு, டெங்கு காய்ச்சல், மலேரியா, கொரோனா இதையெல்லாம் வந்து நம்ம எதிர்க்கக்கூடாது, ஒழித்து கட்ட வேண்டும். அப்படிதான் இந்த சனாதனம்.
और ऐसे मोदी जी को अगर और शक्ति मिलेगी देश में तो समझो फिर इस देश में सनातन धर्म और आरएसएस की हुकूमत आएगी।
राम और कृष्ण को ईश्वर नहीं मानूंगा और ना ही उनकी कभी पूजा करूंगा। मैं गौरी गणपति आदि हिंदू धर्म के किसी भी देवी देवताओं को नहीं मानूंगा। और
ये जो ग्रंथ हैं नफरत को बोने वाले, एक, एक युग में मनुस्मृति, दूसरे युग में रामचरितमानस और तीसरे युग में गुरु गोवलकर का बंच ऑफ थॉट, ये दुनिया को नफरत, हमारे देश को, समाज को नफरत में बांटती है।
पण डाव असा असू शकतो की राम मंदिरासाठी देशभरातून लाखोच्या संख्येने हिंदू बोलवायचे, बस, गाड्या, ट्रेन सगळ्यातनं यायचं आणि तिकडनं झाल्यानंतर परतताना मध्ये कुठेतरी गोधरा घडवायचा. करू शकतात.
Employment, inflation, education, health. No one talks about these things. But everyone talks about Ram, Hanuman, Mandir.
And I have said that temples are not going to create jobs.
तो देखो कि अब कन कन से सिमट करके केवल उस पत्थरों की चार दीवारी में राम चले गए, जहाँ नफरत की जमीन पर राम के मंदिर का निर्माण हो रहा है, यहाँ की अब इंसानियत से बड़ा इस भारत में उन्मादियों के अब राम बचेंगे। अब लोगों के, गरीबों के, झोपड़ी वालों के, तुलसी के राम, अयोध्या के राम, सबरी के जूठन बैर खाने वाले राम अब भारत में नहीं, बल्कि पत्थरों के भीतर एक कैद केवल राम रहेंगे। बाकी।
TMC's uh, Member of Parliament Mahua Moitra has once, once again launched a scathing attack on uh, the government at centre. She tweeted a few minutes ago, much better to be an Andolan Jeevi than a Chanda Jeevi. That's what Mahua Moitra says.
के और बैठा हूँ घर पे और क्या क्या मिल रहा हूँ।
Are you praying to your gods?
मैं भगवान मानता हूँ लेकिन मैं पूजा नहीं करता।
Is Dimple praying to her gods?
नहीं, वो भी मैं नहीं समझता इस बात को।
मनुस्मृति को जलाने का क्यों का, काम किए? इसलिए कि न मनुस्मृति में एक बड़े तबका के खिलाफ, पचासी प्रतिशत लोगों के खिलाफ अनेकों गालियां दी गई। रामचरितमानस का क्यों प्रतिरोध हुआ? किस अंश का प्रतिरोध?
वो लालू प्रसाद यादव जो आज के डेट में दोबारा जेल जाने के भय से बैद्यनाथ धाम के मंदिर में 21 लीटर दूध चढ़ाने जाते हैं, अपने गृह जिला गोपालगंज के थावे के शिव मंदिर जाते हैं, वो जो देश के अलग, जो राज्य के अलग-अलग हिस्से के मंदिरों का दौरा कर रहे हैं, मत्था टेक रहे हैं, उनका शिक्षा मंत्री क्या बयान दे रहे हैं आपने सुना। उनके पार्टी के अध्यक्ष जगदानंद सिंह किस तरह जहर उगल रहे हैं आपने देखा। तो ये सब के सब कालनेमी ही नहीं हैं, ये सब के सब भस्मासुर हैं जो खुद को भस्म कर रहे हैं, सनातन के नष्ट करने के षड्यंत्र में खुद नष्ट हो रहे हैं। ये तो उनके सहयोगी का एक हिस्सा है। डीएमके के नेताओं के बयान आपने सुने और फिर congress अध्यक्ष खड़गे का। congress ने जिस खड़गे को अपना अध्यक्ष बनाया है, वो खड़गे ये देश को डरा रहे हैं कि यदि मोदी आ गए तो सनातन राज फिर से आ जाएगा।
और ऐसे मोदी जी को अगर और शक्ति मिलेगी देश में तो समझो फिर इस देश में सनातन धर्म और आरएसएस की हुकूमत आएगी।
सनातन राज हमेशा से रहा है, हमेशा रहेगा। राम धरती में मानवता में की आदर्श हैं, वो किसी मजहब की सीमा से राम को नहीं बांधा जा सकता। वसुधैव कुटुंबकम का संदेश इसीलिए जी ट्वेंटी में दुनिया को भारत ने दिया कि भारत ने किसी के देश, किसी के हिस्से पे कभी कब्जा करने की कोशिश नहीं की। हिंदुओं ने कभी दूसरे मजहब के लोगों को धर्मांतरित करने की कोशिश नहीं की। कोई ऐसा संगठन सनातनियों का नहीं है कि दूसरे धर्म के लोगों को धर्म वो धर्मांतरित करे। वो घर वापसी की कुछ संगठन करते हैं जो पुराने हिंदू होते हैं उनकी वापसी की। लेकिन सवाल ये है कि एक सनातन राष्ट्र में सनातन के खिलाफ साजिश करके कोई पॉलिटिकल पार्टी जिंदा होने के लिए अपना वजूद तलाश रही है और लगातार बर्बाद हो रही है। तो ये देश समझ रहा है कि भव्य दिव्य राम मंदिर के निर्माण से पहले ये षड्यंत्र कैसा हो रहा है। आप और हम कितना समझते हैं, कितना समझना चाहिए, वह देखना दिलचस्प है। लेकिन जिस दिन राम मंदिर बन के तैयार हो जाएगा, सोचिए लाखों लाख लोगों का रोजगार का अवसर प्राप्त होगा। जिस अयोध्या में आप दो साल पहले के अयोध्या को देख लीजिए, आज के नवनिर्मित बनती अयोध्या को देख लीजिए और दो डेढ़ साल बाद के अयोध्या को जब आप देखेंगे तो फर्क साफ है। यदि दुनिया का सबसे बेहतरीन एयरपोर्ट बनेगा तो रोजगार सिर्फ एक एयरपोर्ट से कितना कुछ होगा। यदि दुनिया का सबसे, देश का सबसे बेहतरीन रेलवे स्टेशन अयोध्या में बनेगा तो फिर उसका स्वरूप क्या होगा। अयोध्या में पंडे पुजारी से लेकर रिक्शा वाले से लेकर फूल माला बेचने वाले से लेकर के उन तमाम लोगों का आमदनी का स्रोत बढ़ेगा। रोजगार जो सरकारी ढूंढते हैं, सिर्फ रेलवे में ढूंढते हैं, उन्हें समझ में आएगा कि रोजगार मंदिरों के स्वरूप से कैसे है। और जब मक्का और मदीना से बड़ा सेंटर हो जाएगा, क्योंकि दुनिया में एक समय ऐसा आएगा कि दुनिया के जितने भी जनप्रतिनिधि हैं वो अयोध्या जाएंगे और फिर सिर्फ वो धार्मिक स्थल का मामला नहीं रह जाएगा। बहुत सारे गैर ऐसे लोग जो राम देखना चाहेंगे कि भारत आखिर राम को आदर्श क्यों मानता है। दरअसल राम मंदिर बनने के बाद भारत का पूरा स्वरूप बदल जाएगा। congress उसी खौफ में है और इसीलिए राम मंदिर लोक के लोकार्पण से पहले सनातन पर साजिश के षड्यंत्र में एक संगठन बना रही है। ये आरोप कोई नहीं लगा रहा। सोनिया के चेले खुद ही सोनिया के पूरे षड्यंत्र को तार तार कर रही है, उसे खोल रही है।
இந்தியா என்பது ஒரு சனாதன கொள்கைக்கு எதிர்ப்பாக உருவாக்கப்பட்டிருக்கிற கூட்டணி தான் இந்தியா. எங்களுக்குள் கருத்து வேறுபாடுகள் இருக்கலாம், ஆனால் இந்த சனாதனத்தை எதிர்க்க வேண்டும் என்பதிலே யாருக்கும் எந்த வேறுபட்ட கருத்தும் இல்லை. இதில்
देश इसे कितना समझता है यह समझना ज़्यादा दिलचस्प होगा। ये वीडियो विश्लेषण कैसा लगा, इसके कंटेंट पसंद आए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। आपके एक एक लाइक से हमारा रीच बढ़ता है, दूर तलक बात जाती है, इसलिए वीडियो को लाइक कीजिए, उसे शेयर कीजिए। यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ज्वाइन बटन से आप चैनल का मेंबर बनिए ताकि आपके साथ हमारा संवाद आगे जुड़ता रहे। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद।